आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे Yes Bank के बारे में। सीबीआई का बड़ा एक्सपोजर आया है राणा कपूर जी के केस में। देखिए किस तरह से कुछ लोगों ने इस इंफॉर्मेशन का गलत इस्तेमाल किया था। अब बुकिंग चल रही है वहां पर Yes Bank के लिए। डिश टीवी का दिसंबर 30 भी ध्यान रखिएगा, कल डेट है। और इसके चलते हुए आज स्टॉक ने काफी तगड़ा उछाल भी दिखाया है आखिरी के दो घंटे में। It is going good और उम्मीद है कल ये एक पॉजिटिव टेरिटरी में जाके बंद होगा। How the information gone out of CBI. जब सीबीआई के ऊपर कोई केस चलाती है तो वहां पर वो सारी इंफॉर्मेशन कॉन्फिडेंशियल रखी जाती है, but before even it was made public कुछ प्रिविलेज लोगों के पास ये इंफॉर्मेशन चली गई थी as per the photos were shared. यहां पर सीबीआई ने आज खुलासा किया है कि फाइल के फोटो लिए गए वहां के कर्मचारियों के द्वारा और उनको भेजा गया अलग-अलग लोगों के पास, और ये इससे उन्होंने पहले ही खबर से पहले अपना सारा पैसा Yes Bank से बाहर निकाल लिया और साथ-साथ में स्टॉक्स भी उन्होंने बेच डाले, इनफैक्ट शॉर्टिंग कर डाली शॉर्ट स्टॉक्स की। अब सीबीआई एक्शन ले रही है। देखिए नेम एम्प्लॉय है सीबीआई के सुमित कुमार जी, इनको धर दबोचा है अब इन्होंने, और यहां पर forgery, theft and criminal conspiracy का केस लगा दिया गया है इनके साथ में Yes Bank के लिए। इन्होंने जो समीर जी और राणा कपूर जी, इन दोनों को जो अंदर बंद करने की बात कर रही थी, ये इन्होंने नोट रखा था Yes Bank की फाइल में और उसका फोटो लेकर इन्होंने बेच दिया था डीएचएफएल और अदर अदर कंपनीज के रेफरेंस में। तो ये एक बहुत बड़ी साजिश थी जिसका पर्दाफाश किया गया है। अब यहां पर सरकार अब मदद कर रही है, सेबी का अप्रूवल सीक किया गया है, शेयर होल्डर होंगे मालामाल। यहां पर आस्क किया गया है सरकार से एफपीओ का अप्रूवल। एफपीओ बहुत जल्दी आने वाला है Yes Bank का, ध्यान रखिएगा दोस्तों, और इसका एक्टिविटी यहां पर तेज वॉल्यूम से बढ़ेगा। एक अच्छी बात अब यह है, अगर इसका fundamental analysis किया जाए, जब से यहां पर प्रशांत कुमार जी ने इसकी बागडोर संभाली है, तो देखिए मार्च 2021 में ऑपरेशन कैश फ्लो बहुत इंप्रूव हो गया है। जो पहले सत्तावन हजार करोड़ का नुकसान था ऑपरेशन एक्टिविटी से, अब वो पचास हजार करोड़ का प्रॉफिट आ रहा है यहां पर कैश फ्लो की दृष्टि से। और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी भी अब इनको फ्रूटफुल रिजल्ट दे रही है, जो कि अच्छी बात है। फाइनेंशियल एक्टिविटीज अभी ये थोड़ा पिछला पुराना कर्ज है जो प्रशांत कुमार जी को पे करना पड़ेगा, बट यहां पर नेट कैश फ्लो देखा जाए पिछले तीन सालों का सबसे ज्यादा बीस हजार करोड़ का कैश फ्लो जनरेट किया है, जो कि इनके लिए Stock market के लिए बहुत पॉजिटिव रहेगा आगे आने वाले समय में। बोर्ड का अप्रूवल मिल चुका है दस हजार करोड़ रुपए का डेप्ट और इक्विटी के साथ यहां पर फंड रेज करेंगे, और इसमें इक्विटी जो कि एफपीओ की तरह से और बॉन्ड्स जो कि इंटरनेशनल मार्केट में भी ये बेच सकते हैं। तो ये इसके लिए एक अच्छी योजना है यहां पर Yes Bank के लिए हमारे हिसाब से। आप चाहें तो इसमें राइट लेवल पर राइट क्वांटिटी में अपने पास निवेश कर सकते हैं। प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। और दोस्तों हम छोटे और इफेक्टिव वीडियो बनाते हैं, आप चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ साथ में आइए जरा चलकर अब इसका हम यहां पर म्यूचुअल फंड का व्यू देखें तो म्यूचुअल फंड यहां पर नवंबर के महीने में सबसे ज्यादा वॉल्यूम जो है म्यूचुअल फंड खरीदे देखेंगे तो यहां पर वन बारह सौ बारह लाख बारह हजार यहाँ पर 12 करोड़ शेयर खरीदे गए हैं Yes Bank के, क्षमा चाहेंगे 12 करोड़ शेयर सबसे ज्यादा Yes Bank के खरीदे गए हैं म्यूचुअल फंड के द्वारा, और हम बहुत बुलिश हैं इसमें। This will trigger a positive momentum, surplus of cash fund है, हायर मार्जिन रहेंगे आने वाले क्वार्टर में। अब अगर देखिए यहाँ पर जो ये डिश टीवी का सागा है उसके चलते हुए आज आफ्टरनून से ही देखिए यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ने लगा, तेरह रुपए चालीस पैसे से बढ़कर सीधा तेरह रुपए पिचासी पैसे पर चला गया और तीन दशमलव तीन प्रतिशत ऊपर चढ़कर कारोबार ने काम किया है। यहाँ पर आज का वॉल्यूम करीब करीब 12 करोड़ शेयर है एक्सचेंज हुए, जिसमें से 50% से ज्यादा डिलीवरी है। तो देखिए कुछ लोग, बड़े लोग यहां पर खबर से पहले ही इसको अपने पास खरीद रहे हैं। हायर हाईज बनाता जा रहा है, हायर लोज बनाता जा रहा है। सबसे पहला Target अगर पॉजिटिव न्यूज आती है तो 15 के ऊपर जाएगा ये हमारे हिसाब से आने वाले कपल ऑफ डेज के अंदर ही। तो देखेंगे जैसा भी होगा। और हमने इसमें निवेश किया हुआ है, स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर, पांच परसेंट ज्यादा किसी स्टॉक में निवेश मत कीजिएगा। और अगर हमारे साथ जुड़ना है तो आप हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।